हो सकता है आप अपने पापों के बीच में डरे हुए हैं उस पाप का संकट आने से के मैंने बहुत सारे पाप की हैं और ये एक संकट और श्राप के रूप में मेरे जीर में आएगा तो आज परमेशा का आत्मा पफितर आत्मा आपको बोल रहा है मत डरो क्योंकि बहुत जी है था उठा है सता बोले ये शू जिंदा है ये शू जिंदा है येशु जिन्दा है येशु जिन्दा है क्या आज आज आप खुश हैं उसके जी उटने के दिन की खुशी में आपने गुड फ्राइडे प्ले देखा आज देखा मेरा बलीब है कि आप उसके वो वचनों को आप अल्रेडी एक सामर्ती परजाव सुन चुके हैं येशु के मूँ से निकला और एक प्ले के दोरा वो हमारे हिर्दों में हमारी रगों में जा चुका है हलिलोईया हम सबसे ब्लेस इंसान है क्योंकि हम जीवीद परमेशा को मानते है इसलिए कभी भी ये मत सोचो मैं आमू मेरी लाइब में कुछ नहीं हो रहा है आपने आज रेगलर इतनी 15-20 गवाईयां और भी लोग थे पर हम सबी गवाईयों को ले नहीं पाए पर ये बहुत परमेशर है क्योंकि ये लोग जीवीद परमेशा के सामने आए इनके लाइमें दुख थे, निराशाएं थी डर था, चिंता था, गब्राड था पाप इन्हें सता रहे थे रोक इन्हें सता रहे थे दुष्ट आत्मा इन्हें सता रहे थे पाप के श्राप इन्हें सता रहे थे पर जैसे जीवीद परमेशा को इन्होंने माना और जीवीद परमेशा ने सब को जिंदा कर दिया इनके जिंदगियों में हालेलूया हालेलूया ओके आज देखते हैं आज एक हमगी कार करना है एशु जिंदा है और देखते हैं कि आप अपने पडोसी से उचा बोल सकते हैं जा नहीं ओके अपने पडोसी के हाथ को पकड़ो कोई भी एक-एक हाथ को पकड़ो और उसकी और चहरा कर लो मेरी और मत करो और अपने पडोसी को बताना है आज अपने पडोसी को बताना है ओके पहले बो बताएगा आप उची वास से बोलेंगे जो मेरे सज्जे हाथ है ठीक है जल मैं बोलूँगा फिर जो खबे हाथ वाला आपका पडोसी होगा एक एक पडोसी लेना है एक एक के हाथ पकड़ने केवल एक जन एक एक कोई एक एक ले पडोसी ले लो कोई एक एला नहीं रहना चाहिए और देखते हैं कि इधर से लोग ज्यादा अंगीकार उची वास से करते हैं उसके जी उटने का जब आएं हाथ वाले दाएं हाथ वाले जब आएं हाथ वाले हालेलुई तो सबसे पहले मैं मौका दूंगा उसके बाद फर्स्ट मौका आप खबे हाथ वा आज ऑक ocur अब दाएंग अप्रो हेले उनको बूलना है येशु जिНА थे हैश ऑक अब बाइंहा cape को बूलना है येशु जिन्दा है थोके एक वार baterain करें अब यहाथ वाले पहले भूलेंगे येश्व बूलेंगे येशु जिन्दा है ओके इदर वाले बोलेंगे येशु जिन्दा है अब सारी चोर्च बोलेगी येशु जिन्दा है आप बराबर रहें सब जीत गए सब बराबर रहें सारी चोर्च बोले येशु जिन्दा है येशु जिन्दा है और शैतान शैतान क्या है क्या है क्या है आज शेतान पर मुझे बहुत हसी आ रही थी जब वर्षी टीम बजन गा रहे थे और लकवीर कुछ ऐसा ही करता है अज मीटिंग में इसको वाधत है शेतान की ज़्यादा तैय लगाने की तो जब यह वर्षिप कर रहा था आपको भी हसी आ रही होगी और आज के दिन पर यह चाहिए होता है जो लोग कहते हैं शेतान मुझे तंग करता है अगर आप शेतान की बेज़िती करो ना उस पर हसो तो शेतान बेज़िती के मारे आपको शोड़के चला जाता है अगर उसने भीमारियां दियें, रोग दियें, श्राब दियें, जब आप उसकी बेजिती करते हो, तो शरम के मारे वो बाग जाता है, लेकर सामना करो और वो बाग जाएगा मौत कबर उते, पाई फता, येसू जिन्दा होया, येसू जिन्दा होया हालिलूई, ओके ऐसे खड़े रहना, मैं एक प्रफेटिक वर्ड आपके उपर रिलीज करना चाहता हूँ, उसके बाद हम वर्शिप करेंगे ओके एक वचन मैं आपके बीच में पढ़ना चाहूँगा, दो तीन, उसके बाद बाकी हम प्रीच में पढ़ेंगे पहला वचन आपके स्क्रीन के सामने होगा, मैं उसे पढ़ूँगा कि कैसे ये शुमसी मुर्दों में से जी उठे और कैसे ये शुमसी ने उसाद बुद कारे को किया जब मैं मर्कुस की किताब 15 अद है, उसकी 37 और 49 बढ़ता हूँ, तब येशु ने बड़े शबस से चिला के अपना प्राण शोड दिया 38 में लिखा है, और मंदिर का परदा उपर से नीचे तक फट कर दो टुकड़े हो गया ओके 49 बढ़ेंगे, जो सुबेदार उसके सामने खड़ा था, जब उसे जिऊं चिला कर प्राण शोड़ते हुए देखा तो उसने का सच मुझ ये मिनुष परमेश्व का पुत्र था, हालिलूईया जब ये मिनुष जब ये प्रान ते आगया मंदिर का परदा फट गया, तब उन्हें अकल टिकाने आया, उसने का कहता है, सच मुझ ये शु परमेश्व का पुत्र था, हालिलूईया सच मुझ ये शु परमेश्व का पुत्र था और उसके बाद जो आपने स्टोरी देखी पढ़ूँगा मैं उसे जब आगे बढ़ते हम मरकुस 15 की 46 और 47 तब उसने मलमल के एक चादर मोल ली और शब को उतार कर उस चादर में लपेटा और एक कबर में चटान में खोदी हुई जो थी रखा और कबर के द्वार पर एक पत्थर लुड़का दिया मरियम मगदिलिनी और योसेश की माता मरियम देख रही थी कि वै कहां रखा गया है मती 28 की एक से शेतक सबत के दिन के बाद सबता के पहले दिन पौपढ़ते ही मरियम अग्दलिनी और दूसरी मरियम कबर को देखने आई आपको सब बो स्टोरी याद करें जो अभी आपने देखी फिर मैं आपको इसका गोशना बताता है एक प्रफेटिक वर्ड येस आगे बढ़ेंगे और देखो एक बड़ा बुकंप हुआ क्योंकि प्रबु का एक दूद स्वर्ग से उत्रा और पास आकर उसको उसने पत्तर को लुटका दिया और उस पर बैठ गया को कि दूद परगट हुआ उसके बीच में उसका रूप बिजली कासा और उसका वस्तर पाले के समान उजला था उसके बैसे पहरुए कांप उठे नित्व के समान हो गए स्वर्ग दूदों ने इस्तरियों से कहा मत डरो ये आपके लिए परफेटिक है मैं जानता कि तुम येशु को जो क्रूज पर चड़ाया गया था डूंडदी हो वह वहाँ नहीं है प्रेंतु अपने वचन के नुसार जी उठा है जाओ स्थान देखो यहाँ प्रभू पड़ा है बोलो येशु जी उठा है बोलो येशु जी उठा है बोलो येशु जी उठा है अगर आज आप इतनी बार अपने मूँ से अंगिकार कर चुके है कि येशु जी उठा है तो जाद रखो जब वो कबर के पास आई और वो डर गई तब दूत ने क्या बोला कि डरो मत वो जी उठा है अगर आप एक दूस्ट आत्मा के स्थाव की नीचे हैं और दूश्ट आत्मा आपको तंग करती है तो आज दूत आपको बोल रहे है आत्मा आपको बोल रहा है कि मत डर क्योंकि तेरा येशु जी उठा है और तेरे विच्कार है तु जीवित परमेशा को मानते हो Hallelujah आप अलग लगते रहें कि दुखों में हो सकते हैं निराशाओं में हो सकते हैं बूरे हलातों का सामना कर रहे हो सकते हैं Bad news पर bad news आपको चारोधी शाओं से गेर रही हो सकती है पर आज परमेशा का वचन कहता है कहता है वो अपने वचन के उन्हों सार जी उठा और वो आज परमेशा का वचन कहता है कि मत डर क्योंकि वो ये शो जी उठा है Hallelujah आज वो तुझे कह रहे हैं मत डर क्योंकि तु जीवित परमेशा को मानती है मत डर क्योंकि तु जीवित परमेशा को मानता है मत डर मत डर मत डर अगर आज आप उस डर को निकाल चुके हैं उस जीवित परमेशा के सामने है कि मैं जीवित परमेशा को आया हूं के सामने आया है जिसने इन लोगों को गवाई के साथ खड़ा किया वो मुझे भी करेगा अगर आज आप अपना डर को दूर करके ये शुमसी पर जीवित परमेशन पर अपने विश्वास को लाएंगे तो आज आप अपनी जीवन में उसकी महमा को देखेंगे बोले आमेन हालेलूया उसने का मत डर क्योंकि वो जी उठा है डर एक अविश्वास है चिंता एक अविश्वास है गब्राहट एक अविश्वास है तो आज अपने डर को चिंता को गब्राहट को नेक्टिव अंगिकारों को बूरे विचारों को डर और गब्राहट चिंता की विचारों को दूर करके इस बात पर विश्वास करे ये शुजी उठा है तो उसके जी उटने की साम आपको गवाई के साथ खड़ा करेगी आप एक ची जाद रखो जब भी आप चर्च में प्रेयर के नीचे होके जाते हो हमने बहुत सारे लोग को ऐसे देखा कुछ लोग गवाई देते हैं पर कुछ लोग नहीं देते पर मैं आपको ये बात का बिलीव दवाना चाहता हूँ जब भी आप प्रेयर के नीचे होके जाते हैं लेहेंड के नीचे होके जाते हैं चर्च में खुदा की वर्शिप करके जाते हैं लेहेंड लेके जाते हैं फर्स ताइम आते हैं ऐसे भी आपके उपर anointed touch लेके आप जाते हैं, आप सेम नहीं, आप अपनी गवाही को लेकर जाते हैं, लोग अपनी गवाही को लेकर जाते हैं, कोई अपनी गवाही देता है, कोई कहता है जब सालवाद दोंगा, जब बेबी आजेगा, पिछले Easter ब्लेस हुआ, और अगले Easter आके अपने बेबी के साथ आ रहा है समझभा रहे हैं पर हर आपको यह मानना है जब आपके लिए प्रेयर होती है गोश्णा होती है लेंड होता है टच किया जाता है आपको आप अपनी गवाही को रुसीव कर लेते हैं कुछ लोग की गवाही उनके वीजा लगने के वाद को कोई कहता ओके मेरा काम बनना शुरू हो चुक है उस गोश्णा के बाद अब मेरा सारा काम पूरा हो जाए मेरा वीजा लग जा तब गवाही दोँगा पहले ना पता चले ओके प्रेगनेंसी हो चुकी है पर ऐसा नहीं मैं जब मेरी बीबेबी आ जागा तब दोँगा तो आज आप जी उठने की सामर्द की नीचे होके जा रहे हो बस आज आप आयो तो आज believe करके जाओ उसके जी उठने की सामर्द मेरे चीवन को नया कर चुकी है मैं यहां से bless होके जा रहे हूँ किया तुम्हें से विश्वास से खड़े हो तो बोलो, येशु जी उठा मैं चीवीत परमेशा को मानता हूँ Hallelujah उस पले को याद करते हुए उस गूड़ फ्राइडा जो आपने कुरवानी को देखा है उस कुरवानी को याद करते हुए उस जी उठने की सामत को याद करते हुए आप अपने चीवनों में जो प्रैसेंस कुदा के बवन में है उसकी किरपादीश्ट्री से, उस अनुगरादी दिश्ट्री उसकी दैया से आप अपने चीवनों मिर्कल्स को लेकर जारें जब यहां से जारें हालेलुई